आज के इस परफेक्ट वीडियो के अंदर में मैं तुम्हें बताने वाला हूं कि भाई क्लास 10 के किन किन चीजों को पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। Specially I am talking about SST social science के पेपर की हम बात करेंगे, क्योंकि सीबीएसई ने एक नहीं दो दो बार अपने एसएसटी के SOCIAL SCIENCE के पेपर के कई चैप्टर्स को, टॉपिक्स को रिड्यूस कर दिया है या कह लो कि डिलीट कर दिया है। बहुत सारे बच्चों को अभी तक यही नहीं पता कि इस, इस सेशन के शुरुआत में ही, क्लास 10 के तुम लोग के शुरुआत में ही सीबीएसई ने अपना ऑफिशियल जो सिलेबस है वो निकाला था, ये तो तुमको पता होगा। उस समय कौन-कौन से टॉपिक्स चैप्टर्स हटे थे वो तो बता दिया, लेकिन एसएसटी SOCIAL SCIENCE एक ऐसा पेपर था जिसमें कि सीबीएसई ने और एक बार रिडक्शन किया, मतलब रिवाइज कर दिया सिलेबस को। तो अभी तुमको यह पता होना बहुत जरूरी है कि भाई वो कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, डिलीटेड चैप्टर्स हैं जो कि सीबीएसई ने फिर से रिड्यूस कर दिया, घटा दिया। ठीक है, तो मैं बहुत सारी चीजें बताऊंगा। तो इस परफेक्ट वीडियो को परफेक्ट बनाने के लिए भाई तुम लोगों का परफेक्ट लाइक चाहिए। पहली बार अगर हमारे चैनल में आए हो तो do subscribe the channel. और वैसे मैं तुमको बता दूं, तुम लोगों के लिए चैनल में एक प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है क्लास 10 23 24 सेशन, ठीक है, तो उसमें जा सकते हो। उसमें मैं तुम लोगों को जो रिड्यूस्ड या रिमूव्ड चैप्टर्स का जो, जो भी हर सब्जेक्ट का वीडियो है ना वो मैं दे चुका हूं, इंग्लिश का, साइंस का, तो सबको देखना है तो वहां जा सकते हो। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि उन वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूं। आप बिना देरी किए हुए जल्दी से यहां आओ और ये देख सकते हो कि ये जो लेटेस्ट सीबीएसई का क्वेश्चन पेपर डिजाइन है वो ऐसे है। तुमको पता है भाई, तुम लोगों का जो ये पेपर है ये किन सब्जेक्ट से मिलकर बना हुआ है, एसएसटी का हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस जिसे कि तुम सिविक्स भी कहते हो, ज्योग्राफी एंड इको। अब यहां पे जो ये चीजें हैं, यहां पे ये देखो, यहां पे तुमको कितना हो रहा है, 20 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। कहां से? हिस्ट्री से। कितना? 20, 18 प्लस 2 है, ये देख रहे हो, दो मार्क्स जो हैं वो तुम्हारे ऑब्वियसली बात है किस चीज के हैं, मैप वर्क के लिए हैं। ठीक है, सेकंड पॉलिटिकल साइंस से 20 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, ज्योग्राफी से 20 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और इको से भी 20, यानी कि जो बंटवारा है वो इक्वल है, लेकिन सब जो लेसन्स हैं उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। अब वो क्या डिफरेंस है भाई, सीधा सीधा यहां आ जाओ और मैं तुमको एक फ्रेम के अंदर में मैं तुमको सब कुछ समझा दूंगा। अब यहां देख रहे हो, ये तुम देख सकते हो कि भाई यहां पे क्या चीज है। अब यहां देख लो, सबसे पहले मैं तुमको क्या दे रहा हूं, रिड्यूस्ड एंड अपडेटेड सिलेबस, जो ये फाइनल सिलेबस अब जो है वो है। याद रखना भाई ये सीबीएसई है, कब कौन सा सर्कुलर आ जाए और अगर तुम्हारी नजर नहीं रही तो तुमसे वो मिस हो सकता है, इसलिए भी सीबीएसई का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए भी सबसे पहले पूरी ऑथेंटिसिटी के साथ में तुम इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि यहां सबसे फास्टेस्ट वे में बताया जाता है। अब ये देख सकते हो तुम कि यहां मैं अभी बात करूंगा किसकी, अभी मैं बात करूंगा हिस्ट्री की। ठीक है, जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो यहां पे 5 चैप्टर्स हैं हिस्ट्री के अंदर में, चैप्टर 1 2 3 4 5। अब यहां पे दो तरह के बुक्स हैं, मैं भी जानता हूं तुम में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो कि अपने सीनियर के या अपने बड़े भाई बहन के बुक्स को तुमने ले लिया होगा, यानी कि ओल्ड सिलेबस वाला बुक लिया होगा। अब उसके अंदर में तुमको सारे चैप्टर्स दिखेंगे, अब उसमें तुमको पता नहीं चलेगा। अगर तुमने नई एडिशन वाला बुक लिया हुआ है तब तो ठीक है, नहीं तो कौन कौन सा और नए बुक के अंदर में भी जो टॉपिक्स सीबीएसई ने दोबारा रिमूव किया वो कौन कौन सा है, ये देखो यहां पर। तो यहां पे जैसा तुम देख सकते हो चैप्टर नंबर वन हिस्ट्री का है, the rise of nationalism in Europe, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे कोई रिडक्शन सीबीएसई ने नहीं किया है, मतलब पूरा का पूरा चैप्टर तुम्हें पढ़ना है। Chapter two nationalism in India, यहां से भी कोई रिडक्शन नहीं है, पूरा चैप्टर तुम्हें पढ़ना है। SOCIAL SCIENCE का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर हुआ करता था, वो था chapter number three the making of a global world. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था and let me tell you कि भाई इससे काफी अच्छे खासे क्वेश्चंस भी आते थे। लेकिन अब यहां पे एक बहुत बड़ा चीज है कि यहां पे पेज नंबर 53 से 57 तक ही तुम लोगों को पढ़ना है, इसके अलावा नहीं पढ़ना है। पेज नंबर 58 से पेज नंबर 77 वो एग्जाम्स के लिए नहीं है, वो तुम्हारे प्रोजेक्ट वर्क्स के लिए हो सकते हैं, असाइनमेंट्स के लिए हो सकते हैं, लेकिन एग्जाम के लिए नहीं है। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट जो है वो, वो है पेज नंबर 53 से 57। ओके, अब चैप्टर नंबर 4 की तरफ आते हैं। ये तीन चार चैप्टर खत्म हो गए। चैप्टर नंबर 4 है the age of industrialisation, completely delete हो चुका है। ये तुम देख सकते हो, यहां मैंने लिख दिया है कंप्लीटली डिलीटेड, मतलब इसको ध्यान भी नहीं देना है, पढ़ना भी नहीं है। पहले जो होता था वो होता था, हालांकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर हुआ करता था। अब चैप्टर नंबर 5 की तरफ आते हैं, print culture and the modern world, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, नो रिडक्शन, इससे कोई रिडक्शन नहीं किया गया है, मतलब कंप्लीट चैप्टर तुमको पढ़ना है। तो यहां पे हिस्ट्री में तुम्हें कितने चैप्टर्स पढ़ने हैं, कह सकते हो मोर और लेस साढ़े तीन चैप्टर पढ़ना है, यानी कि चैप्टर नंबर 1 2 ये आधा चैप्टर है, चैप्टर नंबर 4 पढ़ना ही नहीं है, चैप्टर नंबर 5 पढ़ना है, मतलब लगभग कह सकते हो कि तुम्हें साढ़े तीन चैप्टर पढ़ना है। अब हम आते हैं ज्योग्राफी की तरफ। ज्योग्राफी में यहां पे तुम्हारे टोटल जो चैप्टर्स हैं वो है टोटल चैप्टर 7। इसमें सारे के सारे जो चैप्टर है, chapter number resources and development, chapter number 2 forest and wild life resources, chapter number 3 water resources, chapter number 4 agriculture, chapter number 5 minerals and energy resources, chapter number 6 manufacturing industries, यानी कि 1 से लेकर 6 तक में नो रिडक्शन है, यानी कि कोई भी इसमें चेंजेस नहीं है, पूरा का पूरा तुमको पढ़ना है। ज्योग्राफी में मेजर चेंजेस नहीं किया गया है, सिर्फ एक चीज को छोड़ करके, वो है chapter number 7 life lines of national economy. इससे सिर्फ मैप वर्क का सवाल आएगा, इसके अलावा यहां पे इसको तुमको फोकस करने की जरूरत नहीं है, मतलब ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब जल्दी से आ जाओ इकोनॉमिक्स की तरफ। यहां टोटल तुम्हारे हैं 5 चैप्टर्स, जिसमें से 3 चैप्टर में कोई रिडक्शन नहीं हुआ है। Chapter number 1 development, chapter number 2 sectors of Indian economy, chapter number 3 money and credit, इसे तुमको पढ़ना है पूरा का पूरा। अब एक इंपॉर्टेंट चैप्टर अगेन हुआ करता था पहले, वो था ग्लोबलाइजेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी। अब इसमें सिर्फ तुमको दो चीजें यहां पे पढ़नी है, एक तो ग्लोबलाइजेशन के बारे में इस टॉपिक को क्लियर करके रखना है, और दूसरा है यहां पर, अ, जस्ट ए सेकंड, ये देखो ग्लोबलाइजेशन, और दूसरा है फैक्टर्स एनेबल्ड ग्लोबलाइजेशन, मतलब जिन चीजों से ग्लोबल, ग्लोबलाइजेशन पे थोड़ा सा इफेक्ट हुआ उसको तुमको पढ़ना है, ठीक है। तो बस यही दो टॉपिक्स हैं जो कि इस चैप्टर नंबर फोर के अंदर में पढ़ने हैं, नहीं तो कुछ नहीं पढ़ना। आप चैप्टर नंबर फाइव भी अगर देखोगे तो ये भी तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ये एग्जाम्स के लिए है ही नहीं। इस चैप्टर से consumer rights chapter number five chapter से कुछ भी सवाल नहीं आने वाला। यहां पे इस चैप्टर का यूज किया जा रहा है for viva and project purpose only, सिर्फ वाइवा या प्रोजेक्ट वर्क के लिए। अब वाइवा तुमको पता ही होगा, ओरल टेस्ट लिया जाता है, जो एक्सटर्नल्स आते हैं तुम्हारे एग्जाम्स के समय पर, वो आकर के तुमको पूछेंगे कुछ सवाल इस चैप्टर से जुड़े हुए, तो इसको पढ़ने की ज्यादा जरूरत नहीं है। प्रोजेक्ट वर्क में कुछ काम दिया जा सकता है, लेकिन वैसे पढ़ना तो सब कुछ चाहिए, क्योंकि फ्यूचर में सब कुछ कहीं ना कहीं काम आने वाला है, स्पेशली इन कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स। अब हम आते हैं पॉलिटिकल साइंस की तरफ, यानी कि सिविक्स की तरफ। यहां टोटल चैप्टर्स हैं आठ, लेकिन तुम्हें पढ़ने हैं सिर्फ और सिर्फ पांच, सिर्फ पांच चैप्टर्स यहां पे पढ़ने हैं, क्योंकि तीन चैप्टर कंप्लीटली डिलीट हो चुका है। ये देख सकते हो, chapter number three democracy and diversity, ये डिलीटेड है। Chapter number five popular struggles and movements, ये डिलीट हो चुका है। एंड चैप्टर नंबर एट, ठीक है, chapter number five, three and eight. Chapter number eight का कौन सा है? चैलेंजेस टू डेमोक्रेसी, ये भी खत्म हो चुका है। मतलब पढ़ना क्या क्या है? चैप्टर नंबर वन पावर शेयरिंग, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है भैया, बहुत क्वेश्चन आते हैं। चैप्टर नंबर टू फेडरलिज्म, ये भी पूरा तुमको पढ़ना है। और chapter number four gender religion and caste, ये पढ़ना है। पॉलिटिकल पार्टीज चैप्टर नंबर सिक्स है, ये पूरा पढ़ना है। And chapter number seven outcomes of democracy, ये तुम्हें पढ़ना है। तो देखो मैंने कितने क्लियर तरीके से यहां बता दिया कि सिविक्स में आठ चैप्टर हुआ करते थे, अब पढ़ना सिर्फ पांच है, तीन चैप्टर डिलीट हो चुके हैं। उसी तरह से इकोनॉमिक्स में पांच चैप्टर में एक तरह से तुम्हें तीन ही चैप्टर पढ़ना है, क्योंकि चौथा चैप्टर से सिर्फ दो पॉइंट्स को पढ़ने हैं, ये भी खत्म हो गया। अब हम नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा आ, इसकी तरफ, ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में यहां कहने को सात चैप्टर है, छह चैप्टर्स तुमको पढ़ने हैं, सातवां चैप्टर का यूज मैप वर्क के लिए सिर्फ होगा। और हिस्ट्री की बात करें तो यहां पे कह सकते हो कि सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ कह सकते हो कि साढ़े तीन चैप्टर ही पढ़ना है, क्योंकि चैप्टर नंबर फोर जो है वो डिलीट हो चुका है, चैप्टर नंबर थ्री को आधा पढ़ना है, मतलब मात्र इतना सा है, और इतना कवर कर जाते हो तो सब कुछ है। तो I hope कि तुमको एकदम कॉन्सेप्ट सारी चीजें क्लैरिटी मिल गई होगी। तो भैया ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस अगर चाहते हो तो मुझे कमेंट करते जाओ, क्या-क्या चाहिए सब चीज बताते जाओ, स्ट्रैटेजी, टाइम टेबल, कुछ भी गाइडेंस तुमको चाहिए related to your class ten BoardExam 2024, तो मैं यहां पे तुम्हारे साथ में खड़ा हूं। लेकिन एक लाइक बनता है, बहुत ज्यादा बनता है, क्योंकि एक लाइक हमें मोटिवेट करेगा, मेरी टीम को मोटिवेट करेगा, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आ रहा है, उसको देखना बिल्कुल नहीं भूलना। जय हिंद, जय भारत।